प्रेगनेंसी के दौरान हो रहे हमारे शरीर के कुछ अंगों में दर्द के ऊपर बात की जाएगी। जैसे कि सबसे ज़्यादा दर्द माना जाता है कमर के हिस्से में और नाभि के निचले पेट के हिस्से में। इन जगहों पे ज़्यादा भारीपन, ज़्यादा दर्द रहना, साथ ही साथ में हाथों में दर्द, पैरों में दर्द देखा गया है कि सर में दर्द रहना, गर्दन के हिस्से में, अलग-अलग जगहों पे अंगों में दर्द किस चीज़ को दर्शाता है। एक महिला सबसे ज़्यादा चिंतित तब होती है जब वो प्रॉब्लम से गुजर रही होती है और उसे ऐसा लगता है कि इस सिचुएशन में भी क्या उसका बच्चा बिल्कुल सेफ है और स्वस्थ है। इस बारे में इस वीडियो के अंदर बात की जाएगी। मेरी स्वीट सी सब्सक्राइबर हैं, उनके मन में बहुत सारे डाउट हैं। पहली उनकी प्रेगनेंसी चल रही है, जिस केस में वो जानना चाहती हैं कि एक प्रेग्नेंट लेडी को प्रेगनेंसी के दौरान इन सारी चीज़ों से सफ़र करना पड़ता है, वो परेशान होती है ओवरऑल, तो क्या बच्चा भी परेशान चल रहा होता है। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर कंप्लीट जानकारी दी जाएगी और साथ ही साथ में कमर दर्द और ना पेट के नीचे, नाभि के निचले हिस्से में दर्द किस चीज़ को सबसे ज़्यादा हाईलाइट करता है। कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। हे गाइस, मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं prime mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। यहाँ हम बात करते हैं प्रेगनेंसी में दर्द की। ओवरऑल ये चीज़ें देखी गई है कि प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं को पहले महीने से ही कमर के हिस्से में दर्द और नाभि के नीचे पेट के हिस्से में दर्द रहता है। किसी को पहले महीने से होता है, किसी को तीसरे चौथे महीने से होना स्टार्ट होता है और किसी को लास्ट सेवन एट नाइन मंथ में होता है। महिलाओं का जो शरीर होता है वो अलग-अलग लक्षण को दिखाता है और ये चीज़ें भी देखी गई है कि हमारी जो एक्टिविटी होगी उस हिसाब से हम शरीर के दर्द को भी महसूस कर सकते हैं। अगर आप कह सकते हैं कि उठना बैठना या क्रॉस लेग प्रेगनेंसी में नहीं बैठ रही हैं तो सबसे ज़्यादा ये होता है कि आपको कमर पे कम भार पड़ता है। कमर पे भार कम पड़े इसलिए क्या-क्या करना है, तस्वीर को देखकर समझ सकते हैं कि इस तरीके से जब आप सोती हैं तो आपको हाथ ऐसे रख के धीरे-धीरे उठना है और जब आप सोने जाती हैं तो भी हाथ धीरे-धीरे रख के सोना है। उठते टाइम, बैठते टाइम हर समय कोशिश कीजिए कि आपकी कमर के ऊपर बाहर नहीं जाए, तब जाकर कमरों, कमर के अंदर कम दर्द की समस्या होगी। अब देखा गया है साथ ही साथ में नाभि के नीचे दर्द, वो क्यों होता है? बहुत ही सिंपल सा कारण है कि आपके शरीर में जब बच्चा बनने की प्रक्रिया चल रही होती है तो आपका शरीर बहुत सारे कार्य करता है। इस कार्य के दौरान पेट में चेंजेस आती है। बच्चे का जब साइज बढ़ता है तो यूट्रस का साइज भी धीरे-धीरे बढ़ने लगता है और जब यूट्रस का साइज बढ़ता है इस सेम समय में आपके पेट का ऊपरी स्किन भी बढ़ना स्टार्ट होता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर निचले हिस्से पे लगती है, जिस कारण से क्या होता है कि आपको नीचे हिस्से में दर्द की समस्या होने लगती है। अब लास्ट हम बात करते हैं 7 8 9 मंथ में ज़्यादा ये दर्द बढ़ जाता है, क्योंकि बच्चे का जो वज़न है, तस्वीर को देखकर समझिए, बच्चे का वज़न पूरी तरीके से आपके सर्विक्स यानी कि बच्चेदानी पे पड़ रहा है, जिस कारण बहुत प्रेशर के कारण ये भारीपन लगेगा, लेकिन साथ ही साथ में आपका जो सर्विक्स है, जो बच्चेदानी है, वो डाइल्यूट होना स्टार्ट होगा और धीरे-धीरे खुलना स्टार्ट होता है, जिससे नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आई थिंक गाइज इन सारे पॉइंट्स के ऊपर मैंने बात कर ली। अब बात करते हैं पैरों में दर्द की। तो पैरों में दर्द रहना क्योंकि आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ता है प्रेगनेंसी के अंदर, किसी महिला का 10, किसी का 15 केजी, किसी का 18, किसी का 20 केजी। आप ये सोचिए अचानक 5-6 महीने के अंदर, क्योंकि प्रेगनेंसी में वेट पुट ऑन ना चौथे महीने से होना स्टार्ट होता है। 1 से 3 महीने की आपकी अगर प्रेगनेंसी चल रही है तो लोग अंदाज़ा नहीं लगा पाते हैं, लेकिन चौथे महीने से वजन बढ़ने के कारण सब कुछ आंखों से दिखता है। वेट बहुत होने के कारण पैरों में, घुटनों पे भारीपन रहना, हाथ में हाथों में दर्द रहना क्योंकि आप सोने का तरीका आपका थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, गर्दन में दर्द रहना क्योंकि पिलो आपको अपने ढंग से नहीं मिलता है, सर में दर्द रहना क्योंकि आप बहुत सारी बातों को सोचती हैं कि क्या होगा, घर के काम कैसे होंगे, बच्चा होगा उसे कैसे संभालूंगी, बहुत सारे मल्टीपल थॉट्स आपके दिमाग में चल रहे होते हैं, जिस कारण से सर दर्द की समस्या होती है। मिलती हूँ गाइज आप सबसे अगली वीडियो में। कुछ पूछना है तो डेफिनेटली गाइज अभी के अभी मुझे आप कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।